Hello guys, welcome back to my new video. मुझे पता है आप सभी लोग बेसब्री से मेरे वीडियो का इंतज़ार कर ही रहे होंगे, बट uh, मेरी एग्ज़ाम होने के कारण और गरबे वगैरह कॉलेज में होने के कारण मैं बहुत ज़्यादा मतलब बिज़ी था, इस कारण वीडियो प्रॉपर नहीं आ पाए थे लास्ट टू एंड थ्री डेज़ में। बट आज के वीडियो में हम इतनी सारी बातें कर लेंगे, इतनी सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूँगा कि आपको सेकेंड राउंड से रिलेटेड जो भी डाउट है सारे क्लियर हो ही जाएंगे डेफिनेटली। ओके, सो सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं आ, कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने एडमिशन ले लिया वो कमेंट करके बता दें। और काफ़ी सारे ऐसे लोग होंगे यहाँ पर जिन्होंने मतलब अपग्रेड किया है, और बहुत सारे ऐसे होंगे जिन्होंने सेटिस्फाई तो कर दिया होगा और एडमिशन लेने चले गए, बट फ़ीस इतनी ज़्यादा उन्हें वहाँ पता चली कि इतनी फ़ीस वो अफोर्ड ही नहीं कर सकते, तो उन्होंने अब वो बेचारे बहुत कंफ्यूज होंगे कि अब हमारा क्या होगा, क्योंकि हमने तो सेटिस्फाई पर क्लिक कर दिया। ठीक है, तो हम उसके बारे में भी बात करेंगे। और जो नए रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं उनके बारे में, रजिस्ट्रेशन तो कल क्लोज़ हो चुके हैं। और रही बात डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, तो उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आज लास्ट डे, आज है ना, आज नाइन्थ ऑफ अक्टूबर है, तो आज लास्ट डेट है किसकी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की। रुको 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 रुको, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप लोगों को नहीं करवाना है, जो इस राउंड में नए बच्चे आए सिर्फ उन लोगों के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहेगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सिर्फ एक बार होता है, ना कि बार बार होता है। ठीक है, एक बार ही डॉक्यूमेंट वेरीफाई होते हैं ओनली। ठीक है, तो अब आप लोगों को हम स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बात करेंगे, लेकिन आ, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दे, थोड़ा सा मोटिवेशन आता है यार। आ, ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं, अगर आपने एडमिशन ले लिया तो ठीक है, आप तो फाइनली काउंसलिंग से आपको कोई मतलब नहीं है, आराम करो, बढ़िया बढ़िया गरबे गरबे इंजॉय करो, जो करना वो करो, मस्त ना, कोई दिक्कत नहीं है। बट जिन लोगों ने अपग्रेड किया है उनके साथ क्या होने वाला है, और जिन लोगों ने सेटिस्फाई कर दिया लेकिन कॉलेज में एडमिशन नहीं लिया, अब उनके साथ क्या होने वाला है। पहले हम बात कर लेते हैं जिन लोगों ने अपग्रेड नहीं किया है, सेटिस्फाई पर क्लिक कर दिया है। ओके, तो अब आपको क्या करना है, आ, देखो आपका अलॉटमेंट लेटर तो डाउनलोड हो गया, अब अपग्रेड तो आप कर ही नहीं सकते, तो लास्ट डेट भी निकल चुकी है कल। ठीक है, अब आपको जो है डायरेक्ट जो है सेकंड राउंड में मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो उसका आंसर है बिल्कुल आपको मौका मिलेगा। बट ये है कि आपकी पिछली वाली जो सीट थी वो आपके लिए वैसे भी आ, बुक नहीं रहने वाली, लेकिन ठीक है ना यार, वैसे भी आपको उससे तो कोई मतलब ही नहीं, क्योंकि आपने तो उसकी फ़ीस आपके अफोर्ड आप अफोर्ड ही नहीं कर सकते, इसीलिए आपने वो सीट छोड़ी है ना, दिखती बात है। अगर आपने सेटिस्फाई पर क्लिक कर दिया तो डेफिनेटली यही रीज़न होगा कि आप उस कॉलेज को अफोर्ड नहीं करना कर सकते थे, इसलिए आपने वो एडमिशन नहीं लिया। कोई बात नहीं, आप सेकंड राउंड में जा सकते हो और सेकंड राउंड में चॉइस फिलिंग आपको करनी है। ठीक है, सेकंड राउंड में चॉइस फिलिंग, अच्छा बहुत सारे लोग ये तो ये सोच रहे होंगे जिन्होंने अपग्रेड नहीं किया, ऐसा तो नहीं होगा कि अगर अपग्रेड करते तो उसी टाइम चॉइस फिलिंग हो जाती, अब चॉइस फिलिंग भी नहीं कर पाएंगे, ऐसा कुछ है क्या? नहीं भाई, ऐसा भी नहीं है। आपको सेकेंड राउंड की चॉइस फिलिंग ना ग्यारह तारीख से तेरह तारीख के बीच में होगी तो तभी करना है। जो पुराने बच्चे जिन्होंने अपग्रेड किया उन लोगों को भी, जिन्होंने सेटिस्फाई पर क्लिक कर दिया था ठीक है, एडमिशन नहीं लिया, उनको भी उसी टाइम चॉइस फिलिंग करनी है। जो नए रजिस्ट्रेशन आ रहे हैं उन्हें भी तभी चॉइस फिलिंग करनी है। साथ ही जिन्होंने फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन कर लिया था वो डॉक्यूमेंट वेरीफाई भी करवा लिए थे, बट किसी रीज़न से फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किया उन्होंने, मतलब चॉइस फिलिंग नहीं करी या किसी रीज़न से चॉइस फिलिंग करना भूल गए, तो वो लोग भी सेकंड राउंड में डायरेक्ट चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। और उसका टाइम क्या है, ग्यारह से तेरह, ठीक है, डेट जो है ग्यारह अक्टूबर से तेरह अक्टूबर के बीच में आपको टाइम दिया जाएगा चॉइस फिलिंग करने के लिए, और आप फ्रेश चॉइस फिलिंग करोगे, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं जिन्होंने अपग्रेड किया है, तो भैया अब आपकी बात कर लेते हैं। आपकी पहले वाली सीट यहाँ पर कंफर्म रहेगी कि नहीं रहेगी, सबसे बड़ा क्वेश्चन आपके दिमाग में यही है। तो भाई साहब मैं आपको यही कहूँगा, अगर आपने अपग्रेड किया है और एकदम एक्यूरेट एक्यूरेट तरीके से किया है, ऐसा बहुत सारे लोग करते हैं कि मतलब ऊपर क्लिक कर देते हैं और नीचे व्यू अलॉटमेंट लेटर वगैरह पर क्लिक नहीं करते हैं, तो वो अपग्रेड नहीं होता। आपके पास अपग्रेड का जो है अलॉटमेंट लेटर टाइप में मतलब आपको दिखना चाहिए, मतलब अलॉटमेंट लेटर की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी अपग्रेड की, पर अलॉटमेंट लेटर पर व्यू कर देते हो आप, क्लिक कर दो तो आपको दिख जाता है क्लियरली वहाँ पर कि हाँ आपका अपग्रेड हो चुका है, अपग्रेडेड जो आपने अपग्रेड किया वो एक्सेप्ट हो चुका है, तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि हाँ आपका अपग्रेड हो गया है डेफिनेटली, है ना। तो आ, कोई बात नहीं, लगभग लगभग कर ही दिया हो इतने तो आप भी मैच्योर हो ही और आपको भी आपके करियर की पड़ी तो बहुत अच्छे से आपने किया ही होगा, कहीं ना कहीं वीडियोस देखे ही होंगे, ठीक है, या फिर मेरे पुराने वीडियोस देखे होंगे तो डेफिनेटली आपने उसके अकॉर्डिंग सही ही किया होगा, ठीक है। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि आपको पुराना वाला कॉलेज मिलेगा फिर से या नहीं मिलेगा। आ, तो आपके लिए ऐसा है कि अगर आप जो भी कॉलेजेस चॉइस करोगे, ठीक है, आपने मान लीजिए कोई भी तीन कॉलेज चॉइस करे, बाय चांस वो तीन मिल गए तो ठीक है, अगर वो तीन नहीं मिले तो जो अभी आपको मिला था ना वो कॉलेज आपको फिर से मिल जाएगा, मतलब नोट अपग्रेड आ जाएगा। नोट अपग्रेड मतलब क्या होता है, बेहतर की तलाश। अगर आपको बेहतर कॉलेज नहीं मिला तो ये वाला तो आपके पास है, आप बेहतर देख रहे हो, ठीक है, ये तो आपके पास है, लेकिन आप बेहतर अगर आपको मिल गया तो वो मिल जाएगा, अदरवाइज ये फिर से मिल जाएगा। कुछ लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन चल रहा होगा कि अगर हम अपग्रेड करते और हमें कोई सा कॉलेज और मिल जाता है बट हमें वो कॉलेज नहीं लेना, तो हमारा पुराना वाला कॉलेज हमसे मिल सकता है क्या? नहीं मिल पाएगा भाई साहब। आपको एक ही कॉलेज मिल सकता, एक इंसान के लिए दो दो सीट बुक थोड़ी ना हो सकती है। आपको या तो आपने जो जो ऊपर चॉइस करेंगे उसमें से कोई सा मिल गया तो ठीक है, नहीं तो एक पुराना वाला जो आपका वो मिलेगा। भाई एक इंसान को एक ही सीट देंगे ना, एक लिए दो सीट थोड़ी ना रिजर्व करके रखेंगे, है ना। तो ये कॉमन सेंस की बात है सीधी, है ना। अगर जो आपके दिमाग में अगर ये कन्फ्यूजन चल रहा है कि ऐसा है कि हमारे पास दो दो ऑप्शन रहेंगे, हम कहीं भी जा सकते, तो ऐसा नहीं है। और कुछ लोग ये भी सोच रहे होंगे कि जो अभी अलॉटमेंट हुआ था डायरेक्ट हम ऐसे ही कॉलेज में चले जाएंगे, तो ऐसा नहीं, आपको फिर से अलॉटमेंट लेटर आएगा, ठीक है, आपको फिर से सेकंड राउंड का अलग से अलॉटमेंट लेटर आएगा। कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि हमने फर्स्ट राउंड में जो हमें कॉलेज मिला था बट हमने एडमिशन नहीं लिया, लेकिन फिर भी हमारा मन अगर होता हम पैसे नहीं उस टाइम अरेंज कर पाए, लेकिन अब हमारे पास अरेंज हो रहे तो सेकंड राउंड में वही अलॉटमेंट लेटर लेकर जाए कॉलेज में एडमिशन ले ले।
तब भी पॉसिबल नहीं है। अलॉटमेंट लेटर जो फर्स्ट राउंड का था वो सिर्फ 8 तारीख तक ही एप्लीकेबल था, तब तक ही आप उसे रिडीम कर सकते थे। अब आपका वो जो अलॉटमेंट लेटर वो किसी काम का नहीं रहा है, ठीक है। तो अब हम सेकेंड राउंड के शेड्यूल के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो सेकेंड राउंड में क्या होगा, अभी फिलहाल 11 तारीख से 13 तारीख तक चलने वाली है चॉइस फिलिंग। 11 तारीख को तो रात तक होगी स्टार्ट, हर बार तुमने देखी रहो, इस बार बहुत डिले कर रहे हैं लोग, है ना, शाम तक चॉइस फिलिंग स्टार्ट होगी, ठीक है। इसके बाद में मान लीजिए शाम में 6 बजे स्टार्ट हो गई है, तो नेक्स्ट मतलब जो 13 अक्टूबर है तब तक चलेगी शाम तक, ठीक है। कल आ, जो है आ, मतलब जो अपग्रेड वगैरह का जो ऑप्शन था शाम तक ही बंद हो चुका था, ठीक है। वैसे ही आ, जो है इस बार भी मतलब चॉइस फिलिंग में भी यही होगा, तो आप तो मतलब मानकर चलिए 12 तारीख को सभी लोग चॉइस फिलिंग कर देना। जिन लोगों ने अपग्रेड किया था उनके दिमाग में एक क्वेश्चन ये भी चल रहा होगा कि क्या हमें चॉइस फिलिंग फिर से नहीं करनी है क्या, जो लास्ट टाइम चॉइस फिलिंग करी वो ऑटोमेटिक हो जाएगी क्या? भाई साहब फिर से आपको करनी पड़ेगी चॉइस फिलिंग, ये नहीं तो ये कॉलेज आपको जो अपग्रेड के लिए आपने करा ना ये भी नहीं मिलेगा, समझ रहे हो, समझ रहे हो। फिर से आपको चॉइस फिलिंग करनी है सभी लोगों को, याद रहे जितने लोग भी वीडियो देख रहे हैं और वो काउंसलिंग में एडमिशन चाहते हैं आने वाले राउंड में, तो आपको चॉइस फिलिंग करना कंपलसरी है, सभी को चॉइस फिलिंग करनी है यहाँ पर, ओके। तो 13 तारीख तक चॉइस फिलिंग चलेगी, लेकिन उससे पहले 10 तारीख को आ, जो है मेरिट लिस्ट आएगी। मेरिट लिस्ट में क्या रहेगा, कंबाइंड मेरिट लिस्ट बनेगी। जो अभी फिलहाल जो बच्चे बचे हुए वो प्लस जो नए एड ऑन होंगे इस राउंड में, जो नए बच्चे ऐड हो रहे हैं वो दोनों मिलाकर जो कंबाइंड एक मेरिट लिस्ट बनेगी वो 10 तारीख को आएगी। और टोटल नंबर ऑफ सीट्स आएगी, कितनी सीटें रिमेनिंग बची हुई है, ओके। अच्छा, बहुत सारे लोग इस चीज़ के लिए भी मैं सार, सारी चीज़ें देख, पूरा वीडियो आप देखना, आपको ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन जैसे जैसे मेरे दिमाग में क्वेश्चन आ रहे हैं कि हाँ ये आपके दिमाग में चल रहे हैं वो मैं बताता जा रहा हूँ। तो आपके हो सकता है आपका जो क्वेश्चन है अभी भी छुपा हुआ हो, अभी तक वो सामने नहीं आया हो, लेकिन पूरा वीडियो देखना, आपको पूरा कंपलसरी हंड्रेड इन वन परसेंट आपका डाउट क्लियर हो ही जाएगा, ठीक है। लेकिन आपके डाउट बताने के चक्कर में मैं भूल गया कि मैं अभी क्या बता रहा था। आ, क्या बता रहा था यार, मैं शेड्यूल बता रहा था, ठीक है। पहले तो वही बात कर लेते हैं। तो दस तारीख को मेरिट लिस्ट आएगी और नंबर ऑफ सीट्स आएगी टोटल, है ना, कम कितनी सीटें बची हुई है सेकेंड राउंड के लिए वो आएगी। आ, एक डाउट ये होगा कि क्या सेकेंड राउंड में जो है कट ऑफ बढ़ जाएगा, हमें कॉलेज नहीं मिलेगा क्योंकि फर्स्ट राउंड का इतना हाई कट ऑफ गया है। तो एक चीज़ ध्यान से सुनना, आ, जो सेकेंड राउंड होगा ना उससे पहले फर्स्ट राउंड के जो एडमिशन हुए थे आप देखोगे, आ, मतलब जो अलॉट नंबर ऑफ अलॉटमेंट हुए थे, नंबर ऑफ अलॉटमेंट जितने हुए हैं आ, वो आप काउंट कर लेना, और कल जो सीट मैट्रिक्स था उसमें देख लेना कितने एडमिशन डन हुए, बहुत कम एडमिशन डन हुए, उसमें से फिफ्टी परसेंट मान कर चलिए कि एडमिशन हुए होंगे मात्र। उसका रीज़न ये है आ, कि लोग बेचारे एडमिशन लेने गए, वहाँ पर फीस इतनी ज़्यादा थी तो उनका बहुत सारों का तो ये हो गया कि चेंज ही हो गया पूरा फीस को देख के कि नहीं अब तो बीएमएस करना ही नहीं, अब बीएचएमएस हम करेंगे, इतनी हम फीस अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि बीएमएस वाले एक्चुअल में बहुत ज़्यादा फीस ले रहे हैं।
ठीक है, तो ये भी काफ़ी लोगों के साथ हुआ। तो सीटें जो है बहुत है, कोई दिक्कत नहीं, आपको कॉलेज मिलेगा। और आज राजीव गांधी और वीणा वादनी की परमिशन परमानेंटली हट चुकी है। कल नोटिफिकेशन आज सुबह सुबह आया था शायद ना, परमानेंट उन्हें हटा दिया गया है। वो इस बार काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, वहाँ पर कोई भी एक भी एडमिशन नहीं होगा। कहाँ पर? राजीव गांधी और वीणा वादनी। अच्छा, इतने कितने लोग हैं आप में से जिन्होंने राजीव गांधी और वीणा वादनी में टोकन मनी दिया था एडमिशन के लिए? होंगे, डेफिनेटली होंगे। कमेंट करके बताना कि हाँ हमने दिया था और कितना दिया था बताना है ना, ताकि बाकी लोगों को भी थोड़ा सा आइडिया लग सके। ठीक है, तो कट ऑफ नॉर्मली रहेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है गाइस। तेरह तक आपको चॉइस, दस तारीख को सीट मैट्रिक्स आएगी, मेरिट लिस्ट आ जाएगी, ग्यारह से तेरह तक चॉइस फिलिंग करना है। इसके बाद में सोलह तारीख को, सोलह तारीख को शायद अलॉटमेंट होगा, सोलह को, हाँ शायद सोलह को ही होगा, पंद्रह या सोलह को समथिंग अलॉटमेंट होगा। ठीक है, और उसके बाद में अट्ठारह तारीख से तीन दिन, अट्ठारह उन्नीस बीस सात एडमिशन के लिए तीन दिन का टाइम दिया गया है। मुझे एकदम एग्जैक्टली अभी मैं भूल रहा हूँ थोड़ा सा शेड्यूल, पर यही है अट्ठारह उन्नीस बीस ही है जहाँ तक है ना, तीन दिन का टाइम मिलेगा सेकंड राउंड के एडमिशन के लिए। ठीक है, तो गाइस ऑलमोस्ट मैंने सारी चीज़ें आपको, आपके जो भी नॉर्मल डाउट्स है लगभग लगभग सभी बता दिए हैं। आ, इसके अलावा अगर आपका कोई डाउट्स लग रहा है तो आप इसी वीडियो देखो, अभी तक मैं कमेंट नहीं पढ़ पा रहा था क्योंकि मेरी एग्ज़ाम और ये चीज़ें चल रही थी और अभी भी मेरी एग्ज़ाम है, बट आपके इसके अलावा जो भी डाउट है इसी वीडियो के कमेंट में बताना, और ये वीडियो की जो मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके आपके जो भी कमेंट आप करोगे उसका आंसर मैं आज ही दे दूंगा शाम तक। ठीक है, जो भी आपका क्वेश्चन है इसमें कमेंट में पूरा डिटेल में एक्सप्लेन मतलब बता दो, आप पूरा टाइप कर दो, उसका आंसर मैं डेफिनेटली आज के शाम के वीडियो में आपको मिल जाएगा उसका आंसर। ठीक है, अगर इतनी चीज़ें बताने के बाद भी अगर आपका डाउट क्लियर नहीं हुआ हो तो ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको जो है काउंसलिंग रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है, जो भी क्वेरीज आपकी सॉल्व हो सके। आपकी डेफिनेटली अभी तक काफ़ी लोगों की हेल्प हुई है और आगे भी होती रहेगी। अभी बहुत सारे बच्चों के एडमिशन हो चुके हैं, ठीक है, तो उनके भी रिव्यूज़ मैं डालूंगा मेरे चैनल पर। ठीक है, थैंक यू सो मच. और मेरी वीडियो कैसी लगती है वो भी थोड़ा सा बता देना यार, आज आपको अभी तक हेल्प हुई है मेरे वीडियो से या नहीं हुई है। ठीक है, थैंक यू.